तो दोस्तों अभी पिछली वीडियो में मैंने आपको ये दिखाया था कि अगर आप ipl 2024 live बिल्कुल फ्री में अगर आप अपने लैपटॉप, पीसी, कंप्यूटर में देखना चाहते हैं तो कैसे देख सकते हैं, jio cinema को अपने पीसी, कंप्यूटर, लैपटॉप में कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे डाउनलोड करना है, कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में दिखाई है। ये रही वीडियो, इस वीडियो को चेकआउट कर लीजिएगा ऊपर आई बटन के ऊपर क्लिक करके, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और आज की इस वीडियो में मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ कि जो भी लोग ipl 2024 को लाइव बिल्कुल फ्री में अपने Smart TV में देखना चाहते हैं, अपने Android TV में देखना चाहते हैं तो कैसे देख सकते हैं। कंप्लीट प्रोसेस लाइव इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो आइए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हम इस वीडियो को।
तो दोस्तों tata ipl 2024 को लाइव बिल्कुल फ्री में अपने Smart TV में देखने के लिए सबसे पहले आपको अपने Smart TV को ऑन करना है। ऑन करने के बाद में आपको इसे अपने वाईफाई या फिर इंटरनेट से कनेक्ट कर लेना है। अब कनेक्ट करने के बाद में दोस्तों आपके Smart TV में आपको प्ले स्टोर करके एक ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप अपने Smart TV के प्ले स्टोर पे पहुंच जाएंगे। अब सिंपली आपको ऊपर ही ऊपर जाना है, सर्च बार में जाकर के आपको सर्च करना होगा jio cinema एप्लीकेशन को। सभी को ये एप्लीकेशन आपको आपके प्ले स्टोर पे देखने के लिए मिल जाएगी। सिंपल सा है, बस आपको jio cinema एप्लीकेशन को अपने Smart TV में इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पे मैं ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हुआ है, तो चलिए फटाफट से हम इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे हमारे सामने jio cinema जो एप्लीकेशन है वो ओपन हो रही है, जिसके अंदर थोड़ा सा हमें समय लगने वाला है। और अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फाइनली jio cinema एप्लीकेशन है वो हमारी Smart TV में ओपन हो चुकी है। ओपन होने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको tata ipl 2024 में होने वाले जितने भी मैचेस है लाइव यहाँ पे आपको फुल एचडी क्वालिटी में बिल्कुल फ्री में देखने के लिए मिलने वाले हैं। फिलहाल के टाइम पे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी टाटा डब्ल्यूपीएल यानी कि वुमेन प्रीमियर लीग चल रहा है, मगर यहाँ पे जल्द ही आपको tata ipl करके सेक्शन देखने के लिए मिलेगा। बस आपको वहां पे आकर के स्विच कर जाना है। करने के बाद में यहाँ पे आपको tata ipl की लाइव स्ट्रीमिंग यहाँ पे आपको हर दिन देखने के लिए मिलने वाली है। मगर दोस्तों यहाँ पे आपको jio cinema एप्लीकेशन में लॉगिन करना होगा। अब लॉगिन कैसे करते हैं, बहुत ही सिंपल सा है। देखिए आपको यहाँ पे आना है साइड में। साइड में जब आप आएंगे तो ऊपर ही ऊपर आपको लॉगिन नाउ का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में बस आपको अपने मोबाइल नंबर को एंटर करना है। मोबाइल नंबर को एंटर करने के बाद में आपके मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी मिलेगा। ओटीपी को सबमिट कर देना है। बस आपको इतना सा ही काम करना है और आप jio cinema एप्लीकेशन में लॉगिन भी हो जाएंगे। और इस तरह से दोस्तों आप में से जो भी लोग tata ipl 2024 में होने वाले लाइव मैच अपनी Smart TV में देखना चाहते हैं, बिल्कुल आसान सा तरीका है जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। और पिछली वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बताया था कि अगर आपके घर में पीसी या फिर लैपटॉप है तो उसके अंदर आप कैसे देख सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो ये रही वीडियो, ऊपर आई बटन के ऊपर क्लिक करके देख लीजिएगा। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दिया है। सो वीडियो बस इतना ही। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिए।